शिक्षार्थियों और दर्शकों, नमस्कार। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान की ओर से मैं विवेक सिंह आज आपका इस कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। शिक्षार्थियों, यह कार्यक्रम उच्चतर माध्यमिक स्तर पर भूगोल विषय के अंतर्गत है और जिस महत्वपूर्ण बिंदु पर हम बात करेंगे वह है हमारे संसाधन यानी अवर रिसोर्सेज। शिक्षार्थियों, जब भी हम संसाधन की बात करते हैं तो हमारे मन में एक विचार आता है कि क्या सारी चीज़ें हमारे लिए उपयोगी हैं, यानी संसाधन वो है जो मनुष्य के लिए उपयोगी हो। तो संसाधन एक तरफ प्रकृति प्रदत्त भी हो सकते हैं और उनके आधार पर मनुष्य बहुत सारी बहुत सारे पदार्थों का निर्माण भी करता है। तो इसलिए हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति इनसे होती है और किसी भी पदार्थ को हम अगर उपयुक्त तकनीक का हम प्रयोग करते हैं तो उसे हम संसाधन के रूप में बदल सकते हैं। जैसे हम कहते हैं कि कोई भी भौतिक या जैविक पदार्थ हम प्रयोग कर सकते हैं अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, अतः ये दोनों ही संसाधन हो सकते हैं। दूसरा, कोई भी चीज़ आज संसाधन तब है जब उसको प्रयोग करने की उचित तकनीक उपलब्ध है। तात्पर्य यह है कि मान लीजिए कोई चीज़ आज से 300 साल पहले भी उपलब्ध थी, लेकिन उस समय उसको प्रयोग करने के लिए उपयुक्त तकनीक नहीं थी, अतः उसका हम प्रयोग नहीं कर पा रहे थे, सो उस समय वो संसाधन नहीं था। जैसे मान लीजिए कि आज से कुछ सौ साल पहले हमें नहीं मालूम था कि पेट्रोलियम पदार्थ जो हैं उनका प्रयोग ईंधन के रूप में किया जा सकता है, तो उस समय वो संसाधन नहीं थे, लेकिन जब वो आ, मिले, लेकिन उस समय भी तो वो धरातल पर उपलब्ध थे, लेकिन जब वो मिले, उनको प्रयोग करने की उचित तकनीक आई, तो आज वो एक महत्वपूर्ण संसाधन बदल गया। तो कोई भी पदार्थ जो पृथ्वी पर उपलब्ध है वो संसाधन हो सकता है, बशर्ते उसके लिए प्रयोग करने की उचित तकनीक उपलब्ध हो। तो आज इस कार्यक्रम में हम भारत में कौन से संसाधन हैं उनकी बात करने जा रहे हैं। तो जिन बिंदुओं पर हमारा ये विमर्श केंद्रित रहेगा उनमें है कि संसाधन को हम किस तरह से जानें और समझें, संसाधनों को हम कैसे वर्गीकृत कर सकते हैं, जैविक संसाधनों और अजैविक संसाधनों का वितरण भारत में किस प्रकार से है, ये हमारे लिए क्यों उपयोगी हैं और हम कैसे इन संसाधनों को बचाएं, साथ ही इनके संरक्षण के लिए कौन-कौन सी नीतियां या क्या प्रयास किए गए हैं। तो ये कुछ चर्चा के प्रमुख बिंदु आज के इस कार्यक्रम में हम रखेंगे।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं संसाधनों की। हालाँकि हमने जब इस चर्चा की शुरुआत में आपसे बात की कि संसाधन वो है जो मानवीय उपयोग के लिए प्रयोग किया जा रहा हो उचित तकनीकों के माध्यम से। तो सबसे पहला पहलू जो आता है संसाधन के साथ वो आता है कि यह मानवीय उपयोग की वस्तु हैं, यानी मनुष्य के लिए उपयोग किए जा रहे हैं। ये दोनों रूपों में, चाहे वो प्राकृतिक हो चाहे वो सांस्कृतिक हो, हो सकते हैं। जैसे प्राकृतिक संसाधन मान लीजिए वन्यजीव है, वनस्पतियाँ हैं। सांस्कृतिक संसाधन किसी भी क्षेत्र विशेष की जो कला संस्कृति है या वहाँ की जो खान पान की शैलियाँ हैं वो भी मनुष्य के लिए उपयोगी हैं और वो भी प्रयोग की जाती हैं। तो इस तरह से ये प्राकृतिक और सांस्कृतिक दोनों ही रूपों में हो सकता है। और धीरे-धीरे वास्तव में कई बार होता है कि हम किसी एक पदार्थ का हम प्रयोग करते हैं संसाधन के रूप में, धीरे-धीरे और भी तकनीकी प्रगति होती जाती है और हम नए-नए उपयोग उस पदार्थ का करते रहते हैं। तो सभ्यता या संस्कृति के विकास के साथ-साथ इन संसाधनों का भी विकास होता है और वास्तव में किसी सभ्यता के विकास में भी इन संसाधनों का महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण भूमिका है। जैसे अगर हम बात करें आ, मिट्टी से बनी ईंटों की, घर पहले भी हो सकता है बन रहे हो, मिट्टी के बन रहे होंगे, लेकिन फिर लोगों ने जाना कि कैसे मिट्टी के द्वारा हम ईंटें बना सकते हैं। तो अगर आप हड़प्पा सभ्यता की बात करें तो वहाँ पर ईंटों से बने घर मिले। कालांतर में आज आप देखेंगे तो कंक्रीट का प्रयोग हम कर रहे हैं। पत्थर तो पहले भी उपलब्ध थे लेकिन ये तकनीक नहीं थी। तो किसी भी उपलब्ध पदार्थ के, चाहे वो प्राकृतिक रूप से ही उपलब्ध हो, हम जब उचित तकनीक का प्रयोग करते हैं तो उसे एक हम उपयोगी संसाधन में परिवर्तित कर देते हैं। वास्तव में किसी राष्ट्र की अर्थव्यवस्था के निर्माण में इन संसाधनों का महत्वपूर्ण योगदान होता है। वास्तव में एक आधार होते हैं, चाहे भूमि संसाधन हो, जलवायु हो, वहाँ की पानी की उपलब्धता हो, खनिज पदार्थ हो, ये सभी बिना कृषि और उद्योग के इनका हम विकास हम उद्योग और कृषि का इनके बिना नहीं कर सकते। वास्तव में उद्योग की बात देखें तो भूमि स्थापना के लिए आवश्यक है, खनिज कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है, कृषि के लिए भी हमें पानी की आवश्यकता होती है, भूमि की आवश्यकता होती है। तो वास्तव में हमारी आर्थिक गतिविधियों का आधार ये सभी संसाधन ही हैं। धीरे धीरे चूँकि पदार्थ, जैसा मैंने कहा कि पदार्थ उपलब्ध है, उचित तकनीक मान लीजिए निर्मित की गई, तो हम अपनी आवश्यकताओं को भी वृहद बनाते रहते हैं। तो संसाधनों के आधार पर मानवीय आवश्यकताएँ भी बढ़ती हैं और इसलिए हम उस आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए इन संसाधनों का उपयोग भी करते हैं और नवीन सामग्रियों का निर्माण भी करते हैं।
क्योंकि मानव निर्मित संसाधन का आधार कहीं ना कहीं प्राकृतिक संसाधन है, यानी अगर तकनीक ही है, प्राकृतिक संसाधन की उपलब्धता है और इन दोनों के आधार पर हम कुछ और भी मानव निर्मित संसाधनों का निर्माण करते हैं और ये सभी मिलकर मानवीय विकास को सुनिश्चित करते हैं। तो क्या सारे संसाधनों को एक जैसा ही हम मानते हैं? बिल्कुल ऐसा नहीं है। वर्गीकरण हम संसाधनों का अलग-अलग आधार पर करते हैं। कई बार हम इस आधार पर करते हैं कि क्या उनको हम पुनर्नवीनीकरण उनका हम कर सकते हैं, यानी क्या उनमें रिन्यूएबिलिटी है, या कई बार हम वर्गीकरण करते हैं कि इनकी उत्पत्ति कैसे हुई है, इनका ओरिजिन किस प्रकार से है, प्राकृतिक है या किसी अन्य तत्वों से है। फिर हम उनको उपयोग के आधार पर वर्गीकृत करते हैं। तो इस तरह से ये तीन प्रमुख आधार हैं संसाधनों के वर्गीकरण के। अब अगर इन तीनों संसाध-, संसाधनों के वर्गीकरण के आधार पर देखें तो पुनर्नवी पुनर्नवीनीकरण योग्य जो संसाधन है उनको भी हम तीन भागों में बांटते हैं। पहला है नवीकरणीय यानी रिन्यूएबल, दूसरा है अनवीकरणीय यानी नॉन रिन्यूएबल और तीसरा है चक्रीय यानी साइक्लिक। नवीकरणीय वो संसाधन है जिनको हम आ, किसी नए रूप में प्रयोग कर सकते हैं। अनवीकरणीय वो हैं जिनको एक बार प्रयोग करने के बाद हम दोबारा प्रयोग में नहीं ला सकते। और तीसरा है साइक्लिक, जिनको हम बार-बार परिवर्तन, रूप परिवर्तन करके हम प्रयोग में लाते हैं। उत्पत्ति के आधार पर अगर देखें तो यह है जैविक और अजैविक यानी बायोटिक और अबायोटिक रिसोर्सेज। जैविक रिसोर्सेज में जीव संसाधन सम्मिलित है, जबकि अजैविक में दूसरे भौतिक पदार्थ हैं। उपयोग के आधार पर हम इन्हें ऊर्जा और कच्चे माल के रूप में वर्गीकृत करते हैं। ऊर्जा संसाधन पुनः पुनर्भरण के अयोग्य और पुनर्भरण के योग्य में वर्गीकृत हैं और कच्चे माल के आधार पर हम खनिज, वनस्पति और खाद्य पदार्थों में वर्गीकृत कर सकते हैं। तो ये तो सामान्य वर्गीकरण है। जब इनको हम विस्तार से बात करेंगे तो इन संसाधनों को हम कैसे जान सकते हैं और इनके क्या रूप हैं, इनके बारे में हम विस्तार से बात करेंगे। तो इनमें सबसे पहले हम बात करते हैं जैविक संसाधनों की। अगर हम जैविक संसाधनों की बात करें तो इसमें सभी जैविक तत्व सम्मिलित हैं। जैविक तत्व यानी धरती पर जितने भी सजीव हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं। ये नवीकरणीय भी हो सकते हैं। यहाँ पर एक शिक्षार्थियों में बात जोड़ना चाहूँगा कि वास्तव में जो वर्गीकरण है ये आवश्यक नहीं है कि कोई एक संसाधन किसी एक ही प्रकार के वर्ग में आ रहा हो। संभव है कि एक ही पदार्थ या एक ही संसाधन अलग-अलग आधार पर वर्गीकृत करते हुए अलग-अलग चीज़ों में आए। जैसे अगर आप देखें तो अगर हम वन की बात करें तो वो नवीकरणीय भी है, जैविक संसाधनों के अंतर्गत आता है। दूसरी ओर वो हम कच्चे माल के रूप में भी उसको हम देख सकते हैं। फिर हम उसको ये भी देख सकते हैं कि उसके आधार पर जो हम पदार्थों का निर्माण करते हैं तो एक ही पदार्थ या एक ही संसाधन अलग-अलग आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है। नवीकरणीय संसाधनों के अंतर्गत वन, वनोत्पाद, फसलें, पक्षी, वन और सागरी जीव, वन्य और सागरी जीव आते हैं। जबकि अनवीकरणीय संसाधन में अगर देखें जैविक संसाधनों के अंतर्गत ही तो कोयला, खनिज तेल जैसे संसाधन भी आते हैं। अब यहाँ पर देखें तो ये जैविक है, अनवीकरणीय है, लेकिन इसको हम उपयोग के आधार पर भी कोयले को वर्गीकृत कर सकते हैं कि ये पुनर्भरण के योग्य नहीं है। तो इस तरह से एक संसाधन अलग-अलग वर्गीकृत किया जा सकता है। दूसरा जो प्रकार है वो है अजैविक संसाधन का, यानी अबायोटिक रिसोर्सेज का। इसमें पृथ्वी में उपलब्ध में उपलब्ध समस्त निर्जीव तत्व सम्मिलित हैं, जिसमें हम भूमि को शामिल कर सकते हैं, जल, वायु और खनिज पदार्थों को भी इसके अंतर्गत हम समझ सकते हैं। सामान्य रूप से ये वो संसाधन है जो कि समाप्त होने योग्य होते हैं, उनको हम पुनः नवीनीकरण इनका हम नहीं कर सकते हैं। यानी अगर एक बार हमने इनका प्रयोग कर लिया तो वो नष्ट हो जाते हैं या उनका रूप इतना परिवर्तित हो चुका होता है कि वो संसाधन के रूप में प्रयोग नहीं किए जा सकते। जैसे खनिज पदार्थ हैं, उनका प्रयोग करने के बाद वो हो सकता है उनका उपयोग समाप्त हो जाए। तो ये आ, हम मुख्य वर्गीकरण जैविक और अजैविक संसाधन के रूप में हमने किया। अब जैविक संसाधनों को भी अगर आप देखें तो इसके वितरण को हम भौगोलिक परिघटनाओं या इनके स्थानिक वितरण के रूप में देख सकते हैं। जैसे जैविक संसाधन किसी स्थान विशेष के संदर्भ में होते हैं। अगर हम पूरे विश्व में बात करें तो भारत में जैविक संसाधन अलग तरीके के हैं। भारत के जैविक संसाधनों की बात करें तो हो सकता है किसी प्रदेश विशेष में विशेष प्रकार के जैविक संसाधन मिल रहे हों, इसीलिए ये हमस्त हमेशा जो है वो स्थानिक संदर्भों में देखे जाते हैं। और जब हम स्थानिक संदर्भों की बात करते हैं तो इसमें हम क्षेत्रीय भिन्नताओं का भी अध्ययन करते हैं, क्योंकि जो भौगोलिक भिन्नताएँ हैं वो उनकी क्षेत्रीय भिन्नताओं को प्रभावित करती है। जैसे मान लीजिए जो जीव हैं, जैविक संसाधन हैं, चाहे वो वनस्पतियाँ हों, वन्य जीव हों या अन्य जीव हों, वो वहाँ की जलवायु, वहाँ के भूमि, वहाँ के भूरूपों के आधार पर निर्धारित होती है। तो इसलिए ये भी आवश्यक हो जाता है कि हम क्षेत्रीय भिन्नताओं को देखते समय इन भिन्नताओं के लिए जिम्मेदार जो कारक हैं उनका भी अध्ययन करें, तो तभी हम वास्तव में वितरण को उचित संदर्भ में और उचित रूप से प्रस्तुत भी कर पाएंगे और हम ये भी जान पाएंगे या विश्लेषण कर पाएंगे कि क्यों किसी क्षेत्र में एक विशिष्ट प्रकार के संसाधनों का या जैविक संसाधनों का वर्गीकरण पाया जाता है।
जैविक संसाधनों को अगर आप पुनः वर्गीकृत करें तो हम मुख्यतः चार वर्गों में विभाजित करते हैं, इन्हें हम उपवर्ग भी कह सकते हैं, जो यह सब डिवीज़न भी कह सकते हैं। यह है वन, वन्य जीव, पशुधन और मात्स्यिकी। हमारे जीवन से ये सारे संसाधन घनिष्ठ रूप से जुड़े हुए हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं अपने दैनिक जीवन में हम इनका प्रयोग करते हैं या इनसे उपलब्ध जो पदार्थ हैं उनका हम अपने आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वन की। अगर भारत में वन के विस्तार की बात करें तो लगभग पचहत्तर दशमलव पाँच मिलियन हेक्टेयर भूमि वनाच्छादित है, यानी अगर कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का देखें तो लगभग तेईस प्रतिशत हिस्सा वनों से आच्छादित है। अब इसका तात्पर्य ये नहीं है कि सभी जगह समान रूप से वन वितरित हैं, इनके वितरण में बड़ी असमानता है और लगभग ये अंतर तिरासी प्रतिशत तक का है। अगर आप देखें तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में लगभग सतासी प्रतिशत जो क्षेत्र है वो वनाच्छादित है, वहीं हरियाणा में ये प्रतिशत लगभग चार प्रतिशत के आसपास है, यानी हम एक बड़ा अंतर इसकी क्षेत्रीय भिन्नता या वितरण में देखते हैं। राष्ट्रीय वन नीति के आधार पर भारत में पारिस्थितिकी संतुलन को बनाए रखने के लिए तैंतीस प्रतिशत क्षेत्र का वनाच्छादित होना आवश्यक है। तो आप देख सकते हैं कि एक जो अंतर है वो हमारे लक्ष्य और वास्तविक उपलब्धता में है, और यही कारण है कि बहुत सारे कार्यक्रम और परियोजनाएँ चलाई गई वन क्षेत्र के विस्तार के लिए, ताकि राष्ट्रीय वन नीति के द्वारा जो निर्धारित मानक हैं उन्हें पूरा किया जा सके। भारत में अगर हम वन संसाधनों की बात करें तो हम इन्हें मुख्यतः पांच भागों में बांटते हैं। पहला है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन यानी ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, दूसरा है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन यानी ट्रॉपिकल डिसिडियस फॉरेस्ट, फिर है उष्णकटिबंधीय शुष्क वनस्पति या कटीली झाड़ियाँ जिन्हें हम थॉर्न फॉरेस्ट बोलते हैं, फिर है ज्वारीय वन यानी टाइडल फॉरेस्ट, और अंत में हम पर्वतीय वन या माउंटेन फॉरेस्ट की बात करते हैं। तो ये पांच प्रमुख प्रकार की वनस्पतियाँ भारत में पाई जाती हैं। इनके बारे में हम विस्तार से अगले पाठों में बात करेंगे कि इनके अंतर्गत कौन-कौन से वन पाए जाते हैं, कौन-कौन से वनस्पतियाँ पाई जाती हैं या इनका वितरण किस प्रकार से है। अभी यहाँ, यहाँ बताने का उद्देश्य ये है कि आप ये जान पाएँ कि भारत की जो वन संपदा है वो कितनी है और कौन से महत्वपूर्ण उसके वर्गीकरण हम देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं वन्य जीव की। भारत एक विशाल राष्ट्र है, भौगोलिक विविधता के साथ साथ यहाँ जलवायु विविधता भी है, और यही कारण है कि हम वन्य जीवन के संदर्भ में भी बहुत समृद्ध हैं। अगर हम आज बात करें तो ज्ञात विश्व में पशुओं की पाई जाने वाली कुल प्रजातियाँ लगभग एक दशमलव शून्य पाँच मिलियन हैं और इनमें से लगभग पचहत्तर हज़ार यानी सात दशमलव चार छः प्रतिशत भारत में पाई जाती हैं, जो सिद्ध करता है कि भारतीय वन्य जीवन में कितनी विविधता या डाइवर्सिटी है। ये डाइवर्सिटी प्रजातियों में तो है ही, ये डाइवर्सिटी इनके वितरण में भी है, यानी कुछ वन्यजीव ऐसे हैं जो संपूर्ण भारत में पाए जाते हैं, कुछ वन्यजीव ऐसे हैं जो कि किसी क्षेत्र विशेष में ही मिलते हैं और ये वहाँ पर ही फल फूल रहे हैं। तो इसलिए इनके वितरण में भी विविधता और समृद्धि है। अगर हम भारत के प्रमुख पक्षियों की बात करें वन्य जीवन में तो मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। इसके अलावा वन एवं नम भूमियों में हमें फिजन, बतख, मैना, तोते जैसे कई सारे पक्षी मिलते हैं। साथ ही एक भारत के वन जीवन में पक्षियों के अंतर्गत विशेषता प्रवासी पक्षियों की है। आपने अक्सर देखा होगा, विशेषकर अगर आप अपने आसपास के किसी झील में या नदी के किनारे सर्दियों में गए हों या आपने खबरों में भी सुना होगा कि कैसे शीतकाल में प्रवासी पक्षी आते हैं। प्रवासी पक्षी क्या है? ये वो पक्षी हैं जो कि मूलतः किसी दूसरे देश में रहते हैं, जो कि सामान्य रूप से ठंडे देश हैं, यानी शीत कटिबंध में आते हैं, यानी यूरोपियन कंट्री या, या, या एशिया की जो उत्तरी क्षेत्र है वहाँ। और चूँकि ठंडियों में वहाँ बहुत ज़्यादा शीत होती है तो वो गर्म क्षेत्र की ओर प्रवास कर देते हैं और ठंडी की ऋतु में भारत में आते हैं और जो भारत के जल स्रोत हैं, बड़ी झीलें हैं या नदियां हैं, वहाँ पर ये अपना डेरा डालते हैं। तो ये प्रवासी पक्षी भी भारतीय वन्य जीवन का एक अभिन्न अंग है, क्योंकि ये हर साल लगभग एक जैसा इनके प्रवास का प्रतिरूप हम देखते हैं। अब हम बात करते हैं वन जीवन के अंतर्गत स्तनपायी जीवों की। स्तनपायी जीव के संदर्भ में अगर हम बात करें तो इनमें बहुत विविधता है, यानी अलग-अलग तरह के जीव जो हैं वो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। इनमें से अगर हम प्रमुख जीवों की बात करें, चूँकि विविधता इतनी है कि सभी के बारे में तो बता पाना संभव नहीं होता है, लेकिन हम कुछ प्रमुख वन्य जीवन की बात करेंगे जिनमें स्तनपायी जीवों के अंतर्गत आते हैं हाथी। हा, हाथी एक ऐसे जीव हैं जो कि भारत की समृद्ध वन्य जीवन, यहाँ के वनस्पतियों और साथ ही ये संस्कृत के साथ भी घनिष्ठ रूप से जुड़े हुए हैं। इनका विस्तार भी अगर आप देखें तो भारत के एक बड़े क्षेत्र में है, असम, केरल, कर्नाटक और अन्य राज्य, विशेष रूप से अगर हम मध्य भारत के क्षेत्र में बात करें तो वहाँ पर भी ये वनों में पाए जाते हैं। चूँकि मैंने संस्कृत की बात की तो आप भी देख सकते हैं कि कैसे बहुत सारे आ, हमारे जो हेरिटेज बिल्डिंग्स हैं वहाँ पर भी इनसे जुड़ी हुई जो कलाकृतियाँ हैं वो देखने को मिलती हैं। ऊँट एक दूसरा प्रमुख जीव है जो कि शुष्क क्षेत्र में रहता है, मुख्य रूप से थार के मरुस्थल या राजस्थान में या इसके अलावा दूसरे भी अन्य राज्यों में हम ऊँटों की मात्रा देख सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं जंगली गधे की, जो विशेष रूप से कच्छ के रण में पाया जाता है। भारतीय शेर जो एक प्रमुख जीव है और पूरे भारत में ये केवल गुजरात में पाया, में मिलता है और गिर के जंगलों में इसका निवास स्थान है। एक सींग वाला गेंडा भी हमें असम और पश्चिम बंगाल के दलदली क्षेत्रों में देखने को मिलता है। इसके अलावा एक ऐसा जीव है जो कि लगभग संपूर्ण भारत में देखने को मिलेगा, ये वो है बंदर। लेकिन इसकी कई सारी प्रजातियाँ हैं जिनका भी स्थानीय या क्षेत्रीय वितरण हो सकता है। तो कुछ जीव कुछ इनकी प्रजातियाँ संपूर्ण भारत में मिलती हैं, जबकि कुछ जीव कुछ विशेष क्षेत्र में मिलते हैं। जैसे एक जिसको हम सिंह जैसे अयाल वाला बंदर बोलते हैं, वो मुख्यतः पूर्वोत्तर भारत में मिलता है। तो इस तरह से हम पाते हैं कि कई सारे जीव समान रूप से हर जगह वितरित हैं, जबकि कुछ विशिष्ट रूप से संकेंद्रित हैं किन्हीं विशिष्ट क्षेत्र या राज्य में। वन जीवन में ही हम बात करते हैं हिरण की। हिरण वास्तव में अगर हम फूड साइकिल की बात करें तो एक ये प्रमुख शाकाहारी जीव है और इसके आधार पर ही जंगलों में हम देख सकते हैं कि कैसे तेंदुए या बाघ या इनकी जैसी संख्या बड़ी मात्रा में पाई जाती है। हिरणों की बहुत सारी प्रजातियाँ भारत में पाई जाती हैं, इनमें हांगुल, तराई क्षेत्र में स्वाम्प हिरण, चीतल, बारहसिंघा, कस्तूरी मृग जैसे कई सारी प्रजातियाँ हिरणों की भारत में देखी जा सकती है। यहाँ पर मैं पुनः कहूँगा कि कुछ इनकी प्रजातियाँ स्थान विशेष में होती है, जैसे कस्तूरी मृग जो है वो मुख्यतः ठंडे क्षेत्रों में पाया जाता है, जबकि नीलगाय और चिंकारा इनको आप लगभग पूरे मध्य भारत और उत्तर भारत में देख सकते हैं। तो इस तरह से इनका भी क्षेत्रीय और स्थानीय वितरण कई प्रजातियों का हम देख पाते हैं। वन जीवन में अगर हम बिल्ली परिवार की बात करें तो ये एक प्रमुख जीव है और भारत में देखें तो तेंदुआ, क्लाउडेड तेंदुआ और हिम तेंदुआ पाया जाता है। इसके अलावा जंगली भेड़, पहाड़ी बकरी, साकिन, तापिर जैसे जीव भी हैं जो कि हिमालय के क्षेत्रों में पाए जाते हैं। एक और प्रमुख जीव है भारत का राष्ट्रीय पशु, यानी हम बाघ की बात करते हैं, यानी रॉयल बंगाल टाइगर की, जो कि भारत के बड़े क्षेत्र में मिलता है। एक समय यह था कि लगभग हम ऐसी आशंका जता रहे थे कहीं ये समाप्त न हो जाए, लेकिन वन्यजीव संरक्षण अधिनियम और उसके बाद किए गए प्रयासों, विशेषकर प्रोजेक्ट टाइगर जैसे प्रयासों से आज इनकी संख्या जो है वो 4000 से भी ज़्यादा हो चुकी है। तो ये जीव भी कई सारे राज्यों में, विशेष रूप से अगर आप देखें तो पश्चिम बंगाल और मध्य भारत के लगभग सभी राज्यों और इसके अलावा उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में भी पाया जाता है।
वन्य जीवन की तो हम बात कर रहे थे, कैसे हमारा वन्य जीवन समृद्ध है और समृद्ध वन जीवन एक तरफ पर्यटन आकर्षण का केंद्र भी बनता है और दूसरी ओर इसके द्वारा हम बहुत सारे हमें पदार्थ भी मिलते हैं। और अगर बात करें तो इन्हें संरक्षित करने की दिशा में भी बहुत सारा प्रयास किया गया है। वन्य जीवन से आगे बढ़ते हुए अगर हम बात करें पशुधन की जैविक संसाधनों के अंतर्गत, तो पशुधन वास्तव में हमारे दैनिक जीवन से जुड़ा हुआ है। हमारी आवश्यकताओं की दैनिक आवश्यकताएँ बहुत सारी हैं जो इन पशुधनों से पूरी होती है। तो अगर हम विश्व के कुल पशुधन में गाय और भैंस की बात करें तो लगभग सत्तावन प्रतिशत भैंसें और लगभग पंद्रह प्रतिशत गाय और बैल जो हैं वो भारत में पाए जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कैसे भारतीय ग्रामीण अर्थव्यवस्था का एक बड़ा हिस्सा इन पर निर्भर है। इनमें भी अगर हम गाय और भैंसों के वितरण में देखें तो इनका दो तिहाई से भी ज़्यादा हिस्सा जो है वो मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, उत्तराखंड, झारखंड, महाराष्ट्र, उड़ीसा, कर्नाटक और राजस्थान, ये इन राज्यों में संकेंद्रित है। हालाँकि लगभग संपूर्ण भारत में हम इनकी मात्रा पा सकते हैं। पशुधन में केवल भैंस और गाय बैल ही सम्मिलित नहीं है, इसके अलावा भेड़ें भी एक प्रमुख संसाधन है। इनका मुख्य संकेंद्रण आप राजस्थान में पाएंगे, लेकिन इसके अलावा इनकी कई सारी प्रजातियां हैं जो कि पहाड़ी राज्यों में भी, यानी अगर आप देखें तो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर में भी पाई जाती हैं। भेड़ के अलावा बकरी भी एक प्रमुख पशुधन है और 50 प्रतिशत से ज़्यादा इसकी जो मात्रा है वो मुख्यतः बिहार, झारखंड, राजस्थान, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश में संकेंद्रित है। तो हम शिक्षार्थियों ये कह सकते हैं कि पशुधन की इतनी बड़ी मात्रा भारत की ग्रामीण अर्थव्यवस्था को काफ़ी ज़्यादा सहायता देती है। यही कारण है कि डेयरी और इससे जुड़े हुए बहुत सारे उद्योग शुरू हुए। भारत में दुग्ध क्रांति, जिसको हम श्वेत क्रांति भी कहते हैं, वो हुई और उसके द्वारा कोऑपरेटिव क्षेत्र में बड़ी मात्रा में दुग्ध उत्पादन किया जाने लगा। अगर हम भारत में पशुधन की बात करें तो इनकी द्वारा हमारी अलग-अलग तरीके की आवश्यकताएं पूरी होती हैं। भारत में अगर यंत्रीकरण की बात से आगे बढ़ें तो वो आज हो रहा है, लेकिन कृषि कार्य में हम प्राचीन काल से ही इन पशुधन का प्रयोग करते हैं, चाहे वो जुताई हो, चाहे वो भार वहन हो, बहुत सारी आवश्यकताओं के लिए इनकी पूर्ति होती है।
आज भी कई सारे क्षेत्र ऐसे हैं जहां मशीनीकरण के बावजूद भी हम इनका प्रयोग करते हैं कृषि कार्यों में। अगर इनसे मिलने वाले पदार्थों की बात करें तो गाय भैंस से हमें दूध व दूध से बने उत्पाद मिलते हैं। भेड़ से हमें ऊन, मांस, चमड़ा जैसे पदार्थ मिलता है। बकरी से दूध, बाल, मांस, चमड़ा और बतख, मुर्गी, टर्की से हमें अंडे, मांस और पंख जैसे पदार्थ मिलते हैं। तो इनके द्वारा आप समझ सकते हैं कि कैसे हमारे दैनिक जीवन में हम इन पदार्थों का उपयोग करते हैं। आज के इस कार्यक्रम से आपको उपयोगी जानकारी मिली होगी। ऐसे ही कार्यक्रमों के साथ हम पुनः आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।